हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज हम odd one out के लेटेस्ट टीसीएस के द्वारा पूछे हुए क्वेश्चंस करेंगे। ये आपका लेटर टाइप है। इससे पहले मैंने odd one out के आपको काफ़ी सारे क्वेश्चंस करवाए हैं, आप उन्हें भी देख सकते हैं। ये आपके लेटेस्ट पूछे हुए क्वेश्चंस है तो मैं आपको करवा रहा हूँ। आप देख सकते हैं कैसे क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। आसान क्वेश्चन होते हैं, आप सभी इसे आसानी से कर लेंगे। क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, निम्नलिखित में से तीन अक्षर समूह किसी न किसी तरह में एक जैसे हैं और इसलिए एक समूह बनाते हैं, कौन सा अक्षर समूह उस समूह से संबंधित नहीं है। यानी कि इसमें तीन ऑप्शन ऐसे होंगे जिसमें आपका सेम पैटर्न होगा, एक आपका डिफरेंट पैटर्न होगा, वही आपको यहाँ पे ढूंढना है। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जहाँ भी अल्फ़ाबेट का यूज होता है, लेटर्स का यूज होता है, उसमें आपको क्या करना है, अल्फ़ाबेट की पोजीशन याद होनी चाहिए। ये आपको coding decoding, letter series, letter analogy और ये odd one out का लेटर टाइप सभी में मदद करेगा। ये इंपॉर्टेंट है, आपको अल्फ़ाबेट की पोजीशन याद होनी चाहिए। ठीक है, मैं यहाँ पे दिखाता हूँ पोजीशन, ये ए की वन और इनके अपोजिट भी याद होनी चाहिए। ठीक है, अपोजिट आप किसी भी तरीके से याद कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हो डी का अपोजिट डब्लू होता है तो डोर विंडो करके याद कर लो, ई का अपोजिट वी होता है तो या तो आप ये कर लो इवनिंग, ई का अपोजिट वी या इम्प्टी वैकेंट। इस तरीके से फेयर का अनफेयर होता है एफ यू करके याद कर लो, कैसे भी आप याद कर सकते हो। ठीक है, और एक बात और बता दूं, अगर आपको पोजीशन याद है तो तब भी आप इन्हें याद कर सकते हो। आप देखोगे जो भी आपके अपोजिट होंगे उनकी पोजीशन का सम 27 होगा। आप देखो जो भी अपोजिट होंगे उनकी पोजीशन का सम 27 होगा, ये आपको सभी में दिख जाएगा। अगर आपको एक की पोजीशन पता है तो दूसरे की आप निकाल सकते हो, या तो आप ऐसे याद कर लो या आप इस तरीके से याद कर लो। तो और क्या पूछा जा सकता है इसमें, जैसे अभी आज तो आपको वोवल्स और कंसोनेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं मिलेंगे, लेकिन इससे पहले जब मैंने odd one out के क्वेश्चन करवाए थे तो वहाँ पर आपने देखा होगा कि इन्हीं तीन ऑप्शन में ऐसा होगा, दो वोवल्स होंगे दो कंसोनेंट होंगे, लेकिन आपका एक ऑप्शन में ऐसा नहीं होगा। तो तब आपको देखना है वोवल और कंसोनेंट वाला भी यहाँ पर सवाल पूछा जा सकता है। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आप देखो, इनकी मैं पोजीशन लिख लेता हूँ, पोजीशन आप सभी को याद होनी चाहिए जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट। अब आपने क्वेश्चन पढ़ लिया, सभी में क्वेश्चन सेम है, ठीक है, क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत नहीं। यहाँ पे आप देखो एक्स की पोजीशन 24, सी की आपकी 3, टी की 20, एफ की 6। यहाँ देखोगे 22, 5, 18, 8, यहाँ 26, 1, 22, 4 और यहाँ आप देखोगे 23, 4, 19, 6। अब देखो इनके बीच में अगर आप अल्फ़ाबेट के बीच में गैप देखते हो तो यहाँ पे आप बोलोगे यहाँ पे 5 का गैप है, लेकिन यहाँ आपका 5 का गैप नहीं है। फिर 26 से 1 में देखोगे यहाँ भी आपका 5 का गैप नहीं है, तो इसका मतलब गैप वाला तो नहीं है। और आप देखो यहाँ पे अल्टरनेट, एक चीज़ आपको नज़र आ रही होगी अल्टरनेट, 24 से 20 में आप देखोगे जो गैप है वो कितने का है, माइनस चार का है, और 3 से 6 के बीच में गैप देखोगे तो जो गैप है वो आपका प्लस तीन का है। इसी तरह आप देखो 22 से 18 के बीच में जो गैप है वो प्लस चार का है, और पाँच से सॉरी माइनस चार का है, ठीक है, माइनस चार का है।
और पाँच से आप आठ के बीच में देखोगे प्लस तीन का है। तो सेम आप देखो छब्बीस से बाईस के बीच में माइनस चार का और यहाँ से आप देखोगे प्लस तीन का है, ठीक है, प्लस तीन का। तो इन तीनों ऑप्शन में तो सेम दिख रहा है। और यहाँ देखोगे तेईस से उन्नीस, तेईस से उन्नीस आप देखोगे यहाँ पे कितना है, माइनस चार है, लेकिन चार से छः के बीच में आप देखोगे चार से छः के बीच में प्लस दो है, जबकि इन तीनों में प्लस तीन का गैप था। तो आपका ऑड कौन सा हो जाएगा यहाँ पे, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया किस तरीके से आपने देखा? तो ये आपको अल्टरनेट भी देखना है, इसलिए आपको पोजीशन याद होनी चाहिए। और भी चीज़ आप देख सकते हो, यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको और दिखाता हूँ। जैसे आप देखोगे यहाँ पे जो भी आपके इनकी पोजीशन है, ठीक है, पहली चीज़ आपको यहाँ पे दिख रही होगी, जो भी शुरुआत के दो अल्फ़ाबेट है उन्हें आप गौर से देखो, उन्हें आप गौर से देखोगे तो आप देखोगे X C V E Z A W D, ये सारे क्या हैं, ये अपोजिट है, ठीक है, एक दूसरे के अपोजिट है। और आप देखो इनका सम क्या है, चौबीस तीन सत्ताईस, बाईस पाँच सत्ताईस, छब्बीस एक सत्ताईस, तेईस चार सत्ताईस, ठीक है, सभी का सत्ताईस है। और बाद के जो दो हैं इनमें देखो बीस छः छब्बीस, अट्ठारह और आठ छब्बीस, बाईस और छः, बाईस और चार छब्बीस, लेकिन उन्नीस और छः आपका छब्बीस नहीं होता, तो ये आपका ऑड हो जाएगा। आप इस तरीके से भी बोल सकते हैं, आप ये भी बोल सकते हैं कि अगर इनकी पोजीशन का सम करें तो ये सत्ताईस और छब्बीस ये फिफ्टी थ्री है, यहाँ भी आपका 53 है, यहाँ भी आपका 53 है, जबकि यहाँ आपका 53 नहीं है, तो ये आपका ऑड हो गया। इस तरीके से भी आप बोल सकते हैं, लेकिन मुझे लग रहा है अल्टरनेट वाला आपको ज़्यादा जल्दी समझ में आ जाएगा, उसे आप कर सकते हैं, ठीक है, वो आपको दिखेगा, बाकी आपको अपोजिट दिख सकते हैं। इस तरीके से आप अपोजिट भी आपको देखने हैं, ठीक है। समझ में आ गया क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखो, इसे करो। अभी यहाँ पे आप देखोगे सेम पैटर्न में कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं। यहाँ आप देखोगे तो यहाँ भी आपको दिखेगा कि शुरुआत के दो अपोजिट हैं, आप इस तरीके से देख सकते हो, लेकिन सारे अपोजिट हैं। और क्या आप देख सकते हो, देखो ई से जी गया, ई से जी गया प्लस टू है, और वी से एक्स गया, ठीक है, ई से जी गया प्लस टू, we से एक्स गया, तो यहाँ भी आपका क्या है, आप देखोगे बाईस दो चौबीस, ठीक है, पाँच दो सात, यहाँ भी प्लस टू है। इस तरीके से दो का गैप है अल्टरनेट। बी से ई गया तो आप यहाँ पे देखोगे बी से ई गया, यहाँ क्या है आपका प्लस तीन का है, ठीक है, प्लस तीन का है, दो तीन पाँच होता है। सी से ई गया, यहाँ आपका प्लस दो है, ए से सी गया, यहाँ प्लस दो है, और एक्स से जेड गया तो आप देखोगे यहाँ भी प्लस दो, यहाँ भी प्लस दो, जबकि आपका ऑड यही है क्योंकि बी से ई जाने में यहाँ क्या हो रहा है, प्लस तीन हो रहा है, तो आपका ऑड क्या हो जाएगा, सेकेंड क्वेश्चन, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। तो आप देख सकते हो पैटर्न काफ़ी आसान है और आपको समझ में भी आ रहा होगा किस तरीके से यहाँ पे पैटर्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखो, इसे बताओ, इसे देखो आसानी से अब आप कर लोगे क्योंकि ये कुछ क्वेश्चनों में आपको सेम पैटर्न नज़र आएगा और यही आपको ये पैटर्न आपको ध्यान में रखने, पैटर्न आपसे आगे भी पूछे जा सकते हैं। यहाँ भी आप देखो आठ से के गया, आठ से के गया तो आप कहोगे आठ से के इलेवन प्लस तीन है, और यहाँ देखोगे डी से एच गया, आप इन्हें ही देख लो, डी से एच गया तो ये चार प्लस चार प्लस चार का गैप है, एफ से जे प्लस चार है और आई से एम नौ चार तेरह, तो यहाँ आप देखो प्लस चार प्लस चार है जबकि यहाँ प्लस तीन है, तो ऑड ये हो जाएगा। आप इसे भी चेक कर सकते हो, तेईस से ए गया, तेईस से ए गया तो यहाँ भी आप कहोगे प्लस चार है। यू से आप वाई जाओगे इक्कीस प्लस चार पच्चीस होता है, आर से वी जाओगे तो अट्ठारह प्लस चार बाईस होता है। यहाँ सभी में चार है जबकि यहाँ प्लस तीन हो गया शुरू में, तो ऑड आपका क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसे करो, यहाँ देखो इसे आप कैसे करोगे, देखो डी से डब्लू, डी से बी गया माइनस टू, डब्लू से जेड गया प्लस तीन, ई से सी गया, ई से सी गया तो आप कहोगे यहाँ पे कितना है माइनस टू है, वी से सी, वी से एस गया बाईस से एस तो यहाँ पे माइनस तीन, जबकि यहाँ प्लस तीन हो रहा है, तो इन दोनों में से एक हो सकता है। अब देखो एच से एफ गया, एच से एफ प्लस टू है और एस से वी गया उन्नीस तीन बाईस, तो प्लस दो प्लस तीन का गैप है, ठीक है, ये आप देख रहे हो प्लस सॉरी माइनस दो, ठीक है, माइनस दो प्लस तीन का गैप। एफ से डी गया माइनस दो है, यू से एक्स गया इक्कीस प्लस तीन चौ प्लस तीन चौबीस, तो आप देख सकते हो ऑड कौन सा हो जाएगा यहाँ पे, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है वी से एस में माइनस तीन हो रहा है जबकि सभी जगह प्लस तीन हो रहा है, तो यहाँ भी आपका अल्टरनेट वाला लॉजिक है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ई वी आई एक्स, ये भी आपको सेम दिखेगा, उसी तरीके से आप इसे कर सकते हैं। यहाँ भी आप देखो ई से वी, ई से वी आप देखो, ई से आई आप देख सकते हो यहाँ पे पाँच चार नौ, और वी से एक्स आप देख सकते हो, वी से एक्स यहाँ पे देखोगे तो बाईस दो चौबीस। यहाँ देखोगे एफ से जे प्लस चार का गैप है, यू से डब्लू इक्कीस दो तेईस प्लस चार प्लस दो है। यहाँ देखोगे आठ चार कितना होता है बारह, जबकि यहाँ पे एल होना चाहिए था, एम है तो ऑड आपका ये हो जाएगा। और यहाँ देख सकते हो आपका चार तीन सात और यहाँ पे चौबीस, चौबीस और दो आपका छब्बीस हो जाएगा। आप यहाँ भी देखोगे, यहाँ ये तो चलो ऑड हो गया, और यू से डब्ल्यू देखोगे यहाँ भी प्लस टू है और यहाँ भी आपका प्लस टू है, तो आप देख सकते हो plus four plus two alternate वाला लॉजिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसे आप करो एल टी पी आर। अभी आप देख रहे होगे कि ये सेम तरीके के क्वेश्चन पूछे गए हैं, अभी लेटेस्ट पूछे हुए क्वेश्चन हैं, आसान क्वेश्चन है, आसानी से आप कर लोगे। अब देखो एल से पी गया, एल से पी गया तो आप बोलोगे यहाँ पे कितने का गैप है, प्लस चार का। टी से आर गया तो आप कहोगे यहाँ पे माइनस दो, ठीक है। आप देखोगे एस से डब्लू गया तो आप कहोगे उन्नीस चार तेईस, लेकिन बी से वाई माइनस टू नहीं है, बी से वाई माइनस टू नहीं है, यहाँ पे कितना है, बी से वाई जाना है तो माइनस थ्री है, तो ये आपका ऑड हो सकता है, यहाँ प्लस चार माइनस टू है, तो यहाँ देखो प्लस चार और एन से एल माइनस टू, यहाँ आपका प्लस चार, डी से बी माइनस टू, तो ऑड कौन सा हो जाएगा आपका, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसे देखो, यहाँ आप देखोगे डी से जी गया, ठीक है, अभी वही पैटर्न आ रहे हैं, जो पैटर्न आपका पहला था वही पैटर्न आपके रिपीट हुए हैं। डी से आपका जी गया तो आप देखोगे चार तीन सात प्लस तीन है। डब्लू से जेड देखोगे तो यहाँ भी आप देखोगे तेईस तीन छब्बीस प्लस तीन है। यहाँ आप देखोगे ए से डी गया प्लस तीन है और जेड से डी गया तो आप कहोगे जेड से डी तो यहाँ पे आपका प्लस चार है। सी से एफ गया प्लस तीन है। एक्स से बी गया तो एक्स से बी गया तो यहाँ पे आपको दिखेगा चौबीस चौबीस प्लस चार। यहाँ देखोगे छः तीन नौ और यू से वाई प्लस चार, तो इन तीनों में सेम पैटर्न है तो ऑड आपका ये हो जाएगा। ठीक है, पोजीशन लिख नहीं रहा हूँ क्योंकि आपको समझ में आ रहा होगा, इसलिए पोजीशन आपको याद करनी है। एग्जाम में भी आपको ऐसे लिखना नहीं है। तो आपका ऑड कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। इससे आप ये भी देख सकते हो कि कितने पैटर्न आपके हर एग्जाम में सेम पैटर्न पर क्वेश्चन है, सेम पैटर्न में। अभी आप देखो सात क्वेश्चंस मैंने लिए तो ये सात शिफ्ट के क्वेश्चन है, तो सभी में सेम पैटर्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ देखो इसे करो उन्नीस दो इक्कीस, अगर यहाँ पे पोजीशन लिखोगे तो आप देखो उन्नीस इक्कीस और ये आपका छब्बीस पच्चीस, तो यहाँ पे तो ये दिख रहा है प्लस टू, उन्नीस दो इक्कीस, छब्बीस माइनस एक पच्चीस। यहाँ आप देखोगे तेरह और सोलह, यहाँ तो आपका प्लस तीन हो गया, ठीक है। यहाँ आप देखो सोलह अट्ठारह, यहाँ भी प्लस टू है, तो यानी कि पहले वाले की तरह है प्लस टू, और अट्ठारह के बाद आपका यहाँ पे आप देखोगे तेईस बाईस, तो यहाँ पे एक का गैप है। यहाँ आप देखोगे सत्रह दो उन्नीस, सत्रह दो उन्नीस, फिर एक्स है, एक्स आपका कितना है चौबीस, और यहाँ से एक कम चौबीस माइनस वन तेईस। तो इन तीनों में देखो फर्स्ट थर्ड फोर्थ में सेम टाइप का पैटर्न है, अल्फ़ाबेट के बीच में गैप देख रहे हो, तो पोजीशन आपको याद होंगी तो बहुत जल्दी आप इसे कर लोगे। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन होगा जो आपका ऑड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट देखो पंद्रह, आप देखो यहाँ पे पंद्रह तीन अट्ठारह, यहाँ पे पंद्रह अट्ठारह बाईस एक, यहाँ देखो एक चार आठ तेरह, बस इसमें पोजीशन का ही गेम है जो आपको याद होनी चाहिए। नौ तेरह उन्नीस, यहाँ आप देखोगे सोलह उन्नीस तेईस दो, पंद्रह तीन अट्ठारह, पंद्रह तीन अट्ठारह, और यहाँ आप देख सकते हो बाईस से एक जाओगे तो आप बोलोगे यहाँ पे चार छब्बीस प्लस पाँच करोगे, यहाँ देखोगे प्लस तीन है और आठ से यहाँ प्लस पाँच करोगे, छः प्लस तीन नौ है और यहाँ तेरह छः उन्नीस, तो यहाँ पे आपका प्लस छः हो रहा है जबकि इन दोनों में प्लस पाँच हो रहा है। सोलह तीन उन्नीस, तेईस से आपका दो जाओगे तो आप तीन प्लस दो पाँच, तो यहाँ पाँच है, तो आपका ऑड कौन सा हो जाएगा, एफ I am S हो जाएगा। ठीक है, तो आप देख सकते हो अभी कैसा पैटर्न है, अल्टरनेट भी आप चेक कर सकते हो और ऐसे भी आप चेक कर सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखो वी एक्स जेड है, तो मैं पोजीशन ही देखूंगा तो आप देखोगे बाईस चौबीस छब्बीस, ठीक है, तो प्लस टू का गैप है सभी में, प्लस टू प्लस टू। यहाँ आप देखोगे तीन पाँच आठ, तो यहाँ पे आपको प्लस तीन का दिखेगा, प्लस तीन प्लस तीन। यहाँ देखो सोलह सोलह सॉरी यहाँ पे दो है, प्लस दो, तीन दो पाँच, पाँच तीन आठ, सोलह अठारह इक्कीस। तो यहाँ देखो सोलह प्लस दो अठारह, अठारह प्लस तीन इक्कीस। यहाँ देखोगे दस बारह पंद्रह, यहाँ प्लस दो का गैप, यहाँ आपका प्लस तीन का गैप, तो इन तीनों में सेम है, तो ऑड आपका कौन सा हो जाएगा, पहला ऑप्शन we x Z हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एल ओ क्यू, ठीक है, तो पोजीशन हम देख लेते हैं, बारह पंद्रह सत्रह, बारह पंद्रह सत्रह, आप देखोगे कितना, प्लस तीन प्लस दो। यहाँ आप देखोगे छः नौ इलेवन, तो यहाँ भी आपको दिखेगा प्लस तीन प्लस टू। यहाँ आप देखोगे दो चार, यहाँ पे तो आपका दो चार तो प्लस दो का गैप हो गया, तो आपका ऑड ये हो जाएगा, क्योंकि यहाँ प्लस तीन प्लस तीन प्लस दो प्लस दो का गैप है। तो सेम यहाँ पे करेंगे उन्नीस बाईस और आपका चौबीस, तो आप देखोगे प्लस तीन प्लस दो, तो ऑड कौन सा आपका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा B D J. Next question देखो, यहाँ देखो ध्यान अगर आप दोगे तो ये आपका बी का अपोजिट वाई, जेड का अपोजिट ए, डी का अपोजिट डब्ल्यू, बी का अपोजिट यहाँ पे यू नहीं है, ठीक है। यहाँ आप देखोगे जी का अपोजिट टी, ई का अपोजिट वी, ई का अपोजिट वी, सी का अपोजिट एक्स, तो इन तीनों में आपके सारे अपोजिट हैं, पेयर में अपोजिट हैं, जबकि यहाँ बी का अपोजिट you नहीं होता, तो ऑड आपका ये हो जाएगा। तो आप देख सकते हो अपोजिट में भी आपका ऐसे पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसे देखो एस यू एक्स, ठीक है, यहाँ पे उन्नीस दो इक्कीस, इक्कीस तीन चौबीस, ठीक है, प्लस टू प्लस थ्री का गैप है। यहाँ देखोगे चौदह दो सोलह दो अट्ठारह, प्लस टू प्लस टू का गैप है। यहाँ आठ दो दस, दस दो बारह, प्लस टू का गैप, दो छः प्लस टू और चार दो छः, ठीक है, प्लस टू। तो या इन तीनों में सेम गैप है अल्फ़ाबेट के बीच में, तो और कौन सा हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसे देखो, यहाँ पे क्या है, चौबीस तीन बाईस सात, ठीक है। एक चीज़ ये दिख रहा है चौबीस और बाईस में यहाँ से यहाँ पे क्या है माइनस दो है और यहाँ आपका क्या है प्लस चार है, तो माइनस दो प्लस चार, तो आप यहाँ देखोगे तेईस से इक्कीस माइनस दो और डी से आठ प्लस दो, ठीक है, सॉरी प्लस चार, ठीक है, प्लस चार है, तो माइनस दो प्लस चार इस ऑप्शन में भी है। जेड से एक्स गया माइनस दो इनकी पोजीशन में, और ए से ही गया तो प्लस चार है, तो इन तीनों में तो आपका सेम पैटर्न आ रहा है माइनस दो और प्लस चार, तो आपका ऑड कौन सा हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा T G R C. Next question देखो, इसे बताओ यहाँ कैसे करोगे, एस जेड, ठीक है, एस जेड है, एस जेड वी एक्स, तो पोजीशन अगर आप देखोगे उन्नीस से वी गया तो आप उन्नीस से we plus तीन, जेड से एक्स माइनस दो, तो आप कहोगे प्लस तीन माइनस दो का गैप है। पी से एस गया प्लस तीन, डब्लू से यू गया माइनस दो, के से एन गया, के से एन गया तो प्लस तीन, और आर से क्यू गया तो यहाँ पे माइनस दो नहीं है, जबकि इन दोनों में माइनस दो था, ठीक है, प्लस तीन और माइनस दो था, तो यहाँ नहीं है तो ये आपका ऑड हो जाएगा। इसे आप चेक करो, चौ-, चौदह से सत्रह गया प्लस तीन है, यू से एस गया तो आप कहोगे माइनस दो है, तो आपका ऑड कौन सा हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन। अब ये पैटर्न अल्टरनेट वाला पैटर्न आप देख रहे होगे बहुत ज़्यादा रिपीट हुआ है। यहाँ पे आप देखो पंद्रह क्वेश्चन किए, पंद्रह क्वेश्चनों में से कितने क्वेश्चन आपके अल्टरनेट वाले हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आसान क्वेश्चन है, बी वाई डी सी। यहाँ आप देखोगे बी से डी प्लस दो और वाई से सी, तो यहाँ भी आप देखोगे वाई से सी, वाई आपका पच्चीस होता है और सी तीन होता है, छब्बीस तक जाएंगे फिर स्टार्टिंग से कर लेंगे क्योंकि छब्बीस आपके अल्फ़ाबेट होते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे प्लस चार है, यहाँ आप देखोगे डी से एफ प्लस दो, यहाँ आप देखोगे प्लस चार है, एच से के यहाँ पे प्लस तीन है, आठ तीन इलेवन, तो ये आपका ऑड हो जाएगा, जबकि यहाँ प्लस टू प्लस फोर था। यहाँ आप देखोगे एफ से एच गया तो आप कहोगे प्लस टू है, और यू से वाई गया तो आप कहोगे इक्कीस प्लस चार पच्चीस हो गया, तो आपका आंसर क्या है, थर्ड ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, जे क्यू के पी, जे का अपोजिट क्यू होता है, के का अपोजिट पी होता है, ठीक है, अपोजिट है। एच का अपोजिट एस होता है, आई का अपोजिट टी नहीं होता, यहाँ पे आर होना चाहिए, तो ये आपका ऑड हो सकता है। हम देखें डी का अपोजिट डब्ल्यू, ई का अपोजिट we, ये भी अपोजिट है। जी का अपोजिट टी, एच का अपोजिट एस, ये भी अपोजिट है। अब ये आपको अपोजिट याद होंगे तो आप तुरंत कर लोगे, देखते ही कर लो। तो इसका आंसर क्या आपका सेकेंड ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखो E G F H, E G F H, यहाँ पे तो मुझे ई से एफ प्लस वन, जी से H plus one, plus one plus one दिख रहा है, प्लस वन प्लस वन। यहाँ आप देखोगे एस से T plus one, you भी प्लस वन, क्यू से आर प्लस वन, टी से एस, तो यहाँ पे आपका टी से एस, क्यू से आर सत्रह अट्ठारह, यहाँ पे माइनस वन हो रहा है, ठीक है, यहाँ माइनस वन हो रहा है, तो ये आपका ऑड हो सकता है, ठीक है, माइनस वन। यहाँ आप देखोगे डब्लू से एक्स कहोगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा डब्लू तेईस चौबीस और यहाँ पे पच्चीस छब्बीस, तो यहाँ प्लस वन, तो ऑड आपका कौन सा हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे माइनस हो रहा है। या आप सीधे सीधे अल्फ़ाबेट के बीच में देखें तो आप देखोगे पाँच सात छः आठ, आप ये भी बोल सकते हो पाँच दो सात छः दो आठ, इस तरीके से भी है, ठीक है, इस तरीके से भी आप बोल सकते हो या ऐसे भी बोल सकते हो अल्टरनेट वाला। तो इसका राइट आंसर आपका क्या है, थर्ड ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसे बताओ, एम, एम का अपोजिट एन, पी का अपोजिट के, टी का अपोजिट जी, डब्ल्यू का अपोजिट डी, जे का अपोजिट क्यू, एम का अपोजिट एन, तो ये सारे अपोजिट दिख रहे हैं अल्टरनेट। और यहाँ आप देखोगे पी का अपोजिट के तो है, एस का अपोजिट आई नहीं है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ऑड हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट देखो, एफ से जे गया, छः दो आठ हो गया, यहाँ पे आप ऐसे ही बोल सकते हो छः दो आठ, ठीक है, छः दो आठ, और यहाँ पे अट्ठारह और तीन इक्कीस, तेरह दो पंद्रह, और यहाँ पे दो दो चार, शुरू में दो का गैप है जबकि यहाँ पे अट्ठारह तीन का गैप है, इन दोनों के बीच में प्लस तीन है, तो ये आपका ऑड हो जाएगा। इस तरीके से आप देख सकते हो। फिर आप देखोगे दस से माइनस तीन है, यहाँ ये तो आपका ऑड है, सत्रह से माइनस तीन है, एफ से सी माइनस तीन है, तो ये भी आसान है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसे देखो यहाँ पे डी का अपोजिट डब्लू है, एफ का यू है, सी का एक्स है, ई का वी है, एफ का अपोजिट यू है, एच का एस है, एच का अपोजिट एस है, एफ का यू है। तो यहाँ तो सारे ही अपोजिट दिख रहे हैं, यहाँ तो सारे ही अपोजिट हैं, तो और क्या हो सकता है, अल्टरनेट चेक कर लेते हैं। अल्टरनेट देखेंगे, चार तेईस छः इक्कीस, तीन चौबीस पाँच बाईस, छः इक्कीस आठ उन्नीस, और ये आपका आठ उन्नीस छः इक्कीस। तो अल्टरनेट देखेंगे तो चार से छः प्लस दो, तेईस से इक्कीस माइनस दो, तीन से पाँच प्लस दो, चौबीस से बाईस माइनस दो, छः से आठ प्लस दो, इक्कीस से उन्नीस माइनस दो, आठ से छः, देखो आठ से छः यहाँ पे माइनस दो है, जबकि सभी में आपका पहले वाले में plus two plus two plus two था, यहाँ पे आपका माइनस छः है, और उन्नीस से इक्कीस क्या है फिर प्लस दो है, जबकि यहाँ पे माइनस टू है, तो ऑड आपका कौन सा हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अपोजिट सारे ही अपोजिट थे, लेकिन आपने देखा अल्टरनेट, तो आपका आंसर क्या आ गया, फोर्थ ऑप्शन आ गया। तो ये आसान क्वेश्चन थे, काफ़ी आसान क्वेश्चन थे एक, क्योंकि आसान इसलिए भी हो गए क्योंकि अभी एक साथ क्वेश्चन आए थे और सारे पैटर्न आपको समझ में आ गया, क्योंकि वही पैटर्न आपको दिख रहा है, तो सीधे आप वही पैटर्न चेक कर रहे होंगे। तो आप देखोगे क्या क्या पैटर्न यहाँ पे दिखे। इससे पहले भी odd one out के काफ़ी सारे क्वेश्चन करवाए हुए हैं, आप उन्हें भी देखो, लेकिन ज़्यादातर केस में ऐसा ही होगा, आपको गैप देखना पड़ेगा, गैप देख के ही आपको समझ में आ जाएगा। दूसरा मैंने आपको बताया आप अपोजिट देखें, अल्टरनेट चेक करें, और तीसरा आप ये भी देख सकते हैं वॉवल्स और कंसोनेंट वाला भी लॉजिक होता है, इससे पहले वह पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर आपका कौन सा है, फोर्थ ऑप्शन है। तो ये क्वेश्चन थे, आसान क्वेश्चन थे, तो ये आपके कभी गलत नहीं होने चाहिए। बस आप अल्फ़ाबेट की पोजीशन याद कर लो, जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी मैंने आपको अभी प्लेलिस्ट, मिसिंग नंबर की प्लेलिस्ट दे दी है, मतलब प्लेलिस्ट क्या दी है, लिंक आपको दे दिए हैं ट्वेंटी क्वेश्चन के, ट्वेंटी वीडियोज़ के, तो आप उन वीडियोस को दे सकते हो। और उतने क्वेश्चंस ना इनफ है, वो सारे जो प्ले ट्वेंटी वीडियोज़ हैं वो सारे जो उसमें क्वेश्चंस हैं वो लेटेस्ट टीसीएस के द्वारा पूछे हुए क्वेश्चंस हैं, यानी कि एक दो साल में जो भी पेपर करवाए हैं उससे पूछे हुए क्वेश्चंस हैं। उससे ज़्यादा आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत भी नहीं है, लेटेस्ट आप करोगे आपका ही फ़ायदा होगा। अभी मैं आपको कोडिंग डिकोडिंग की भी इसी तरीके से जितनी भी वीडियोज़ लेटेस्ट क्वेश्चन है उसका आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लें, वहाँ आपको उसका लिंक भी मिलेगा। फिर नंबर सीरीज का भी मैं लिंक प्रोवाइड करूँगा, ऐसे ही एनालॉजी का भी करूँगा, तो इसी तरीके से आप वहाँ से भी कर सकते हैं एक साथ। तो इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you.